प्यारे मित्रों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे streams of migration in India या भारत में प्रवास की धाराएँ कैसी हैं। तो प्यारे दोस्तों, अगर देखा जाए तो जो डोमेस्टिक माइग्रेशन होता है वो चार तरीके का हो सकता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक हो सकता है रूरल टू रूरल, मतलब गाँव से गाँव की तरफ। एक हो सकता है रूरल टू अर्बन, गाँव से, रूरल का मतलब गाँव से शहरों की तरफ, अर्बन का मतलब शहरों की तरफ। फिर हो सकता है अर्बन टू रूरल, मतलब कि शहरों से गाँव की तरफ। और फिर हो सकता है अर्बन टू अर्बन, शहर से शहर की तरफ। तो जो घरेलू प्रवास या डोमेस्टिक माइग्रेशन होता है उसकी चार करेंट्स हो सकती हैं, और ये जो चार करेंट्स हैं यही चार टाइप्स भी हैं डोमेस्टिक माइग्रेशन के या घरेलू प्रवास के। तो दोस्तों, इंडिया में जब टोटल माइग्रेशन देखा जाता है तो उसमें जो फीमेल्स हैं वो ज्यादा माइग्रेटरी हैं इन कंपैरिजन टू मेल्स, मतलब औरतें पुरुषों की तुलना में ज्यादा प्रवास करती हैं। इसका जो कारण बताया जाता है वो कारण बताया जाता है मैरिजेस एंड अदर कस्टम्स। बहुत सारे ऐसे ट्रेडिशंस हैं और रीति रिवाज हैं, जैसे शादी हो गई तो इन सब के कारण से फीमेल्स ज्यादा मूव करती हैं मेल्स की तुलना में। तो दूसरी बात, जब बात करी जाए इन चारों स्ट्रीम्स की, जो फोर स्ट्रीम्स या four types of domestic migration है, तो इनमें आप देखेंगे कि जो गाँव से गाँव की तरफ माइग्रेशन होता है, रूरल टू रूरल माइग्रेशन, उसमें फीमेल डोमिनेट करती हैं। वैसे ही अर्बन टू अर्बन माइग्रेशन, जो शहरों से शहरों की तरफ होता है प्रवास, एक शहर से दूसरे शहर की तरफ या किसी एक शहर के अंदर ही, उसमें भी फीमेल डोमिनेट करती हैं। और जो अर्बन से मतलब शहरों से गांवों की तरफ होता है उसमें भी फीमेल डोमिनेट करती हैं। हाँ, लेकिन जब प्रवास गाँव से शहर की तरफ होता है तो इसमें मेल डोमिनेट करती है। कहा यह जाता है कि जो ये गाँव से शहर की तरफ या रूरल टू अर्बन स्ट्रीम है, इसमें मेल डोमिनेट करता है, बिकॉज जो major chunk of male population है वो विभिन्न प्रकार के रोजगार पाने के लिए बाहर निकलती है। तो मित्रों, मेल के ज्यादा माइग्रेट होने का कारण गाँव से शहरों की तरफ वो है एम्प्लॉयमेंट या वर्क के लिए मूव करते हैं, और फीमेल्स ज्यादा मूव करती हैं कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस की वजह से। तो ये हैं करेंट्स या streams of migration in India. आपने देखा होगा आपके शहरों के या आपके गाँव के बहुत सारे लोग काम करने की तलाश में दूसरे गाँव गाँव या शहर की तरफ जाते हैं। ज़्यादातर गांव से शहरों की तरफ ही जाते हैं। गांव में रोजगार के कम अवसर होते हैं, इसलिए शहरों की तरफ पलायन गांव से ज़्यादा होता है, या किसी छोटे शहर से बड़े शहर की तरफ भी पलायन की टेंडेंसी देखी जाती है। मित्रों, अब बात करते हैं कि इंडिया में हाईएस्ट नंबर ऑफ माइग्रेंट्स कहाँ से हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इंडिया में हाईएस्ट नंबर ऑफ माइग्रेंट्स जो हैं वो हैं बांग्लादेश से, उसके बाद पाकिस्तान, नेपाल, तिब्बत और श्रीलंका से हैं। ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। तो इसका मतलब यहाँ पर इंटरनेशनली जो माइग्रेंट्स इंडिया में आए हैं, इमिग्रेंट्स हैं, उनकी बात हो रही है। तो याद रखिएगा कि बांग्लादेश से सबसे ज्यादा इमिग्रेंट्स इंडिया में हैं। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you guys.